चीन में मुसलमानों के साथ जो हुआ ये सबने देखा। पिछले कुछ दिनों में ताबड़तोड़ तरीके से चीन में मस्जिदों की मीनारों को गिराया जा रहा है। लेकिन अब चीन के बाद एक यूरोपीय देश ने इस्लाम के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। दरअसल Italy की सरकार ने देश में धर्म परिवर्तन रोकने के लिए एक मसौदा तैयार कर लिया है, जिस पर अब विवाद भी शुरू हो गया है। Italy की प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी की पार्टी ब्रदर्स ऑफ Italy ने एक विधेयक तैयार किया है, जिसके जरिए धर्म परिवर्तन को रोकने की कोशिश की जाएगी। आपको बता दें, इस विधेयक के एक खास प्रस्ताव का सबसे ज्यादा विरोध हो रहा है। दरअसल इस विधेयक में देश के गैराजों, औद्योगिक केंद्रों, गोदामों और मस्जिद के बाहर नमाज पढ़ने पर प्रतिबंध लगाने का प्रस्ताव रखा गया है। हालांकि ये कोई पहली बार नहीं है जब Italy की प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी ने इस्लाम के खिलाफ मोर्चा खोला हो। Italy की पीएम जॉर्जिया मेलोनी की विचारधारा राष्ट्रवादी है और उन्होंने अपने चुनावी कैंपेन के दौरान भी धर्म परिवर्तन समेत देश में मुस्लिम शरणार्थियों को रोकने के लिए कानून बनाने का वादा किया था। Italy की स्थानीय मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार देश का एक बड़ा हिस्सा मुस्लिम शरणार्थियों और धर्म परिवर्तन की घटनाओं से परेशान है। इसलिए जॉर्जिया मेलोनी को लोगों ने भारी बहुमत से जिताया और अब वो अपने वादे को पूरा करने की कोशिश कर रही हैं। स्थानीय मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इस विधेयक के जरिए प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी की पार्टी ब्रदर्स ऑफ Italy चाहती है कि देश की सभी मस्जिदों की जांच हो और साथ में यह भी पता लगाने की कोशिश की जाएगी कि इन मस्जिदों को फंड कौन करता है। वहीं बताया जा रहा है कि इस विधेयक के खिलाफ Italy का मुस्लिम समुदाय कड़े विरोध में उतरने की योजना बना रहा है। और अगर ये विधेयक पास हो जाता है तो स्वीडन, डेनमार्क के बाद Italy तीसरा ऐसा यूरोपीय देश होगा जिसने खुल के खोल दिया है मुसलमानों के खिलाफ मोर्चा।